बारह जून को भाजपा नेता सोमरत्न आर्य ने नाबालिग छात्रा के साथ जो छेड़छाड़ की घटना की थी, उस घटना को अंजाम देने के बाद से सोमरत्न आर्य अब फरार हो गए हैं। रविवार देर शाम को जो पीड़ित छात्रा के पिता थे उन्होंने एफ I R दर्ज करवाई थी और उसके बाद से अब सोमरत्न आर्य फरार हो गए हैं, ऐसी हमें जानकारी मिल रही है। और इस जानकारी के साथ साथ धारा एक सौ चौंसठ के तहत छात्रा के बयान कोर्ट में आज दर्ज होने हैं और उसके बाद पुलिस लगातार तफ्तीश कर रही है कि सोमरत्न आर्य इस वक्त कहां पर मौजूद है। सोमरत्न आर्य की गिरफ्तारी किसी भी वक्त हो सकती है और फरार सोमरत्न आर्य के फरार होने से अजमेर गुस्से में है। अजमेर के लोग अब भाजपा से ये मांग कर रहे हैं कि उन्हें तमाम पदों से तुरंत प्रभाव से मुक्त कर दिया जाए, जिसके चलते जांच प्रभावित ना हो। और अजमेर गुस्से में इस वक्त है। अजमेर की जनता क्या कह रही है ये अब आपको हम सुनाते हैं।
अ, वैसे तो चर्चा काफ़ी समय से पूरे शहर के अंदर इस बात की चल रही थी, मगर आज अखबार में जब आई कि मुकदमा दर्ज हुआ है तो पढ़कर पूरी घटना का मालूम पड़ा है। अ, अगर अ, मैं तो चाहूँगा कि इस पूरे मामले की गंभीरता से जांच होनी चाहिए और पूरे निष्पक्ष होकर इस मामले की जांच करनी चाहिए। अगर इस तरह की कोई भी घटना हुई है तो वो अ, अजमेर शहर के लिए बहुत शर्मसार शर्मसार घटना है। और हम राजनेता होने के साथ साथ पूरे शहर की जिम्मेदारियां हमारे कंधों पर रहती है और शहर में बेटियां हम सबकी भी जिम्मेदारियां हैं कि हम सब उनके रक्षा करें और सामाजिक वातावरण को गंदा होने से बचाएं। बिल्कुल होना चाहिए। मामला का जब भी जांच सामने आएगी उसके बाद की जो भी बातें हैं वो अलग है, मगर अभी इस मामले की जब रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है तो नैतिकता के आधार पर उन्हें सभी जगहों से इस्तीफ़ा दे देना चाहिए।
मुझे तो बहुत ये कहते हुए शर्म आ रही है कि घटना हुए इतना समय बीत चुका है, उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी के बड़े से लेकर छोटे नेता तक मुंह पर पट्टी बांधे हुए, आंखों पर पट्टी बांधे हुए बैठे हुए हैं। मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी का जो बेटी बचाओ और बेटी बचाओ का जो अभियान है उसको ये लोग ठेंगा दिखा रहे हैं और नरेंद्र मोदी जी की जो बड़ी बड़ी बातें हैं उससे तो लगता है कि जो चुप रहने वाले लोग हैं उनको भी अब तो इस्तीफा दे देना चाहिए कि जो अपराध के खिलाफ जो है इतना घिनौना अपराध, जो बच्चों के साथ ऐसा अपराध होता है और उस मामले में तो भारतीय जनता पार्टी के जो लोग सफ़ेद पोश बनकर शहर में घूमते हैं, भारत माता की जिंदाबाद लगाने का उन लोगों को कोई अधिकार नहीं है जो वो इस ऐसे लोगों के खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकते। और मैं तो ये कहूँगा कि अपराध के खिलाफ अब हमारी कानूनी जंग जारी रहेगी और इसके लिए लोगों को खुलकर बोलना चाहिए। मैं अजमेर के संभ्रांत नागरिकों से, सभी संगठन, सभी सामाजिक संगठनों से और सभी लोगों से अपील करूंगा कि जो पीड़ित का जो परिवार है इस मौके पर मोमबत्तियां जलाना नहीं, बल्कि इस पीड़ित परिवार के सब साथ आएँ और पीड़ित परिवार का नाम और उनके पिता का नाम, उनका पता सब गुप्त रखें। मैं उस पिता की और उस माता की जिनकी वो बच्ची है, उनको मैं उनको सल्यूट करता हूं कि उन्होंने एक हिम्मत दिखाई, नहीं तो नहीं जाने कितने लोग और शिकार हो जाते। और ये हैवानियत का जो खेल चल रहा है उस पर अब विराम लगना चाहिए। और पुलिस पुलिस अधीक्षक अजमेर और पुलिस की पूरी टीम, उनका नैतिक दायित्व है कि जैसे अभी डाकू जगन को जो है वो खुद सरेंडर हुआ है, तो उनको खुद को भी जो है सोमरत्न आर्य को इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, उनको तो खुद को सरेंडर हो जाना चाहिए। यदि सत्य है तो अनुसंधान के अंदर सामने आए और अपनी बात रखे। यदि आग लगी है, आग तो जब भी लगी है, धुआं तो तभी हुआ है। मैं नहीं समझता कोई भी माँ बाप ऐसा होगा जो अपनी बच्ची के ऐसे मामले में खुलकर सामने आओगा। ये जब पाप का घड़ा फूट गया तो फूटा तो तिलस्म सामने आएगा और जो कुछ होगा जनता के सामने शीघ्र ही आएगा। और अभी तो सबसे पहले नैतिक दायित्व भारतीय जनता पार्टी का है कि ऐसे लोगों को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाए।
एक तो बहुत शर्मनाक बात है कि किसी संगठन पर इतने अच्छे पदों पर होते हुए अगर इस तरह की कोई घटना की है तो बहुत शर्मनाक बात है और नैतिकता के आधार पर उनको इस्तीफा देना चाहिए, अन्यथा उनके जो उच्च पदाधिकारी हैं उनको नैतिकता का प्रमाण देते हुए उनसे इस्तीफा ले लेना चाहिए। तुरंत उनको पदों से बर्खास्त किया जाना चाहिए ताकि जो पुलिस प्रशासन है वो बिना किसी दबाव के एक अच्छी कार्रवाई कर सके, पीड़िता को न्याय मिल सके।
देखिए, ये बहुत ही निंदनीय और दुर्भाग्यपूर्ण घटना है अजमेर शहर के लिए, क्योंकि अजमेर शहर में जिस तरह का ये माहौल इस घटना के बाद में जो चर्चा में आया है वो बहुत ही निंदनीय है। हम इस घटना की घोर निंदा करते हैं, भर्त्सना करते हैं और साथ ही साथ बीजेपी के जो आला अधिकारी, जो बड़े नेतागण हैं, यहाँ के जो शहर अध्यक्ष हैं, उनसे भी ये मांग करते हैं कि इन्हें जल्द से जल्द जो जिन भी पदों पर ये सोमरतन जी हैं वहाँ से इन्हें हटा दिया जाए। उससे पुलिस को जांच करने में आसानी होगी, किसी भी तरह का पुलिस पर दबाव नहीं रहेगा और निष्पक्ष जांच हो पाएगी और जो पीड़िता है उसको न्याय मिलेगा, पीड़िता के परिवार को भी न्याय मिलेगा और पीड़िता के परिवार के साथ हम लोग सशक्त हैं, हम साथ हैं। तो हम यही मांग करते हैं कि जल्द से जल्द कार्रवाई हो और निष्पक्ष कार्रवाई हो।
देखिए, एक्चुअली सोमरतन जी आर्य जो है पूर्व उपसभापति रहे हैं नगर निगम के और कई सामाजिक संस्थाओं से जुड़े हुए हैं। राजनीतिक रूप से भी वो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं और आर्य समाज के भी वो संस्था से जुड़े हुए हैं और कई लोगों को उनको देख करके प्रेरणा मिलती है। और इस तरह का कोई व्यक्ति अगर इस तरह के आरोपों से घिर जाता है तो नैतिकता के नाते उन्हें सभी पदों से त्यागपत्र देना चाहिए और जनता को ये बताने की कोशिश करनी चाहिए कि वो इसमें दोषी हैं अथवा नहीं है। दूसरी बात मेरा ये कहना है कि जितनी भी पदों पर वो बैठे हुए हैं उन सभी संस्थाओं को चाहिए कि इस तरह के व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई करे, उनको पदमुक्त करे। और भारतीय जनता पार्टी जो कि एक अपने आप को बेटी बचाओ का नारा देने वाली है, वो बेटी जो नाबालिग बच्ची है, एक पॉक्सो अधिनियम के तहत जिन्होंने फांसी की सजा का प्रावधान वसुंधरा जी की सरकार में हुआ था, तो ऐसे व्यक्ति के खिलाफ तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए और इसको भारतीय जनता पार्टी से भी इस व्यक्ति को बाहर निकालना चाहिए।
जिस तरह से ये घटना सामने आई है, बेहद निंदनीय है। किसी बच्चे को अवार्ड दिलाने के नाम पर घर बुला करके और उसके साथ जैसी उसने शिकायत दी है, तो इसको देखते हुए उनको तुरंत प्रभाव से अपने सभी राजनीतिक और सामाजिक जो भी उनके पास दायित्व है उनसे अपना इस्तीफ़ा देना चाहिए और पुलिस के साथ में कोऑपरेशन करके इस मामले को निष्पक्षता से जांच कराई जानी चाहिए। और अगर वह ऐसा करते हैं तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो हम लोग इसकी घोर निंदा करते हैं। और अगर कोई भी इतने बड़े पद के ऊपर बैठा हुआ व्यक्ति जिसका सामाजिक और नैतिक दायित्व काफ़ी बड़ा हो, वह इस तरह की हरकत करता है तो इस शिक्षित समाज के अंदर ये एक बहुत ही घृणित कार्य कहलाएगा।
सोमरतन जी आर्य अजमेर के एक प्रतिष्ठित समाज सेवी रहे और उन्होंने बहुत समाज सेवाओं में बहुत अग्रणीय काम किया। मैंने उनका काम बड़े नज़दीक से देखा है, उनकी मित्रता को भी बहुत अच्छी तरह से जिया है। पर लेकिन जिस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं, मैं बाहर भी था, उनका मेरे पास व्यक्तिगत फ़ोन भी आया कि आप ये देखें, ये भी ऐसे विषय चल रहा है। मैं उस समय समझ नहीं पाया, लेकिन जब मैंने इस कृत्य के बारे में सुना कि ऐसा हुआ है तो मेरे पैरों तले ज़मीन सरक गई। मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि सोमरतन जी पे जो आरोप लगाए जा रहे हैं वो इतने गंभीर आरोप है, क्योंकि बेटी सबके घर में, और सोमरतन जी को ऐसे आरोपों का सामना करना चाहिए। अगर कोई आरोप लगा रहा है तो उसके सामने खड़ा होना चाहिए, उनको पीठ पीछे कहीं जाना नहीं चाहिए। मेरा तो यही है कि अगर इसमें कुछ हुआ है तो दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। गलत हुआ है तो बच्ची को न्याय मिलना चाहिए। और अगर इसमें कहीं राजनीति की एक ये लोग कह रहे हैं कि साहब इसमें बहुत सारी राजनीति हो रही है, मैं नहीं चाहता कोई बच्ची को लेकर राजनीति करेगा, अगर है तो वो भी सामने आना चाहिए। मैं तो ये चाहता हूं कि बच्ची है तो बच्ची को न्याय मिले और सोमरतन जी को इन आरोपों का सामना करना चाहिए, खड़े रह के डटकर।
आ, पिछले पंद्रह दिन से सोशल मीडिया और दूसरे मंचों के ऊपर एक बात चल रही थी कि अजमेर में एक कदवार बीजेपी के नेता द्वारा किसी एक नाबालिग बच्ची के साथ के अंदर यौन शोषण करने का प्रयास किया गया था, पर उसमें कहीं पे भी नाम नहीं आ रहा था। मैं धन्यवाद दूंगा उनके पिता को, उन्होंने आगे बढ़कर सारे जो समाज के उसके ऊपर उठकर उन्होंने उनका उनके ऊपर एक एफ I R दर्ज कराई, जो आज मुझे अखबार के द्वारा पता पड़ा कि ये व्यक्ति था। मतलब एक इतना बड़ा व्यक्ति जो अपने आप को कई संस्थाओं से जुड़ा हुआ, कई एन जी ओ संस्थाओं से जुड़ा हुआ है, उन्होंने ये बता दिया कि इन एन जी ओ के अंदर जितनी भी एन जी ओ चलती हैं उसके अंदर इस तरीके के काम होते रहते हैं, जिसकी वजह से इनको इस चीज़ को करने की एक वो मिलती है कि हम लोग कैसे आगे जाके ऐसे काम कर सकते हैं। एक इतना बड़ा नेता जो जिस प्रकार का उसने कृत्य किया है वह एक सजा के लायक है। इसे जल्दी से जल्दी पुलिस को इसे अंदर करना चाहिए और कठोर से कठोर इसे सजा दिलानी चाहिए, क्योंकि कानून बच्चियों के साथ में एक तरफ हम कहते हैं बीजेपी के खुद के बड़े नेता कह रहे हैं बच्ची पढ़ाओ बच्ची पढ़ाओ बच्ची पढ़ाओ बच्ची बचाओ, कहाँ है? आज नाबालिग बच्ची के साथ किया है उसने, पता नहीं जिस तरीके से एन जी ओ ये सामाजिक कार्य करता था, कितनी बच्चियों के साथ किया। कई तो बेचारे अपने लोक लाज के लिहाज से नहीं आए होंगे, कई लोग डर के मारे नहीं आएंगे कि इतना बड़ा बीजेपी का नेता है, इस सभापति उपसभापति रहा हुआ है, बीजेपी में उपाध्यक्ष रहा हुआ है, कहीं हमारे पे दूसरा केस बनवा देगा, इस वजह से नहीं आएंगे। मैं तो अगर किसी और के भी साथ हुआ है तो हम लोग यहाँ बैठे हैं, कोर्ट के अंदर बैठे हैं, अगर किसी और के साथ भी गलत करते हुए तो हम उसके लिए तैयार हैं। हम उन्हें फ्री निःशुल्क विधिक जानकारी देंगे और विधिक उनके लिए जो भी हो सकेगा वो करेंगे। मैं तो अब कहता हूँ कि जिस तरीके से वो सामाजिक हो सकता है कि सामाजिक जो कर रहे थे कार्य उसके पीछे उनका और भी कई करते हो, क्योंकि अभी तक एक अनुसंधान का पार्ट भी है, शायद हो सकता है अनुसंधान के अंदर अब क्या निकल कर आए, पर <clears throat> अगर वो सही है तो सही रहेंगे, तो उनका अनुसंधान होना चाहिए। और मैं तो ये चाहूँगा कि पुलिस को इसका जो अनुसंधान है काफ़ी उच्च स्तर पर और बढ़ा के करना चाहिए, जिससे कि और भी लोग उसमें शामिल हों या इनने और भी कुछ किया हो तो वो सामने आए।
जैसे ही मुझे इसकी बात की जानकारी हुई, मैं पहले तो बहुत इस बात के लिए खुद अपने आप को, क्योंकि राजनीतिक जमात का कोई भी व्यक्ति किसी दल का नहीं होता है, और अगर उसने अगर महिला के साथ के अंदर उत्पीड़न का या महिला को कोई ऐसा भी कोई प्रेरित करने का भी जो है उसने जो प्रयास किया है, मैं समझता हूँ बिल्कुल निंदनीय है, इसकी निंदा होनी चाहिए। कानून को अपना काम करना चाहिए और कानून को काम करके कठोर से कठोर जो कानून में जो प्रावधान है उन प्रावधान के द्वारा आदमी को दंडित किया जाना चाहिए। देखिए, मैं इस मुद्दे के ऊपर कि वो पार्टी के बीजेपी के उपाध्यक्ष हैं या पार्टी ने उनसे इस्तीफा नहीं लिया है, मैं मेरी जानकारी के अंदर जो आपने बताया है, मेरी जानकारी के अंदर अगर उन्होंने ये आचरण किया है और उनके विरुद्ध कोई मुकदमा दर्ज हुआ है तो न्यायपालिका का और जो पुलिस प्रशासन है वो निष्पक्ष रूप से इसकी जांच करे और जांच करके दोषी को दंडित करे, न कि बीजेपी से निष्कासित करे।